एक करामत औरी सुनिये ये भी हमें तारीख बताए एक बुढ़िया उनके पास आई अपने एक बच्चे को उठाए रो रो कर ये बुढ़िया बोली कीजी हजरत कोई उपाए मेरे मुस्तक बिल का सहारा किसी तरह से बच जाए बुढ़िया की फर्याद पे हजरत अपनी नजरे करम उठाए फिर ये बोले सुनो जही फाए ना मुम्किन है बच जाए पछड पछड के रोए बुढ़िया आपने जब ये राज बताए पाओं पे गिर कर फिर बो बोली लिल्ला है तुम दो इसे बचाए पाओं पकड कर फिर बो बोली रहम बहुत आया हजरत को उस बुढ़िया पर क्यों न आया है एक लोता बेटा है उसका मा को बिलगता छोड़िक जाए बोला से की बहुत दुआया है फिर बुढ़िया से फार्माए अपने उम्र कमेने रबशे इसको है दस साल दिलाई दस ही परस जीएगा सुन ले देता हूँ मैं तुझे बताई और न कहना इससे आगे इससे आगे हो ना पहाई बुढ़िया ने ये सुन कर पूरण खुशियों वाला अश्क वहाई उनके इस हिसान का बादिला ना मुम्किन था कैसे चुकाई उनके इस हिसान का बादिला बाबा बच्चा भी उसका उठे बेठा बिलकुल चंगा नजर वो आई जैसे वो बीमारे नहीं था जैसे कुछ ना हुआ तहाई अपने बेटे के संग बुढ़िया जब अपने घर लोट के आई अदा किया शुक्रियाना पूरण खुदा के आंगे सर को जुकाई बुढ़िया के बेटे ने सच मुच दस ही बरस का जीवन पाई होते ही दस साल की मुद्दत कैसे उसकी मौत न आए हजरत ने अपने जीवन के दिये था जो दस साल घटाए उसी हिसाब से भो भी अपने जीवन का अंजा में भिपाए उसी हिसाब से भो भी अपने कर्या कर्या कर्दिए्ट जीवन प्रॉग उसी हिसाब से भो भी अजा है